तो मेरे बहुत ही प्रिय और बेहद सम्मानित साथियों, हृदय की असीम गहराइयों से अभिनंदन, बहुत बहुत हार्दिक स्वागत। साथियों, शनिदेव की जो छवि है ज्योतिष शास्त्र और ज्योतिष शास्त्र से भी ज्यादा जो लोक के जनमानस में है वो है कि बहुत ज्यादा ये पीड़ादायक, कष्टदायक, प्रताड़ित करने वाले ग्रह हैं। साथियों, मैं नियमित रूप से अपने <clears throat> प्रत्येक कुंडली विश्लेषण के कुंडली से संबंधित जो भी एपिसोड होते हैं उसमें निरंतर एक बात जरूर कहता हूं कि कोई भी ग्रह अच्छा या बुरा नहीं होता है। वो इस बात पर डिपेंड करता है कि किस लग्न की जन्म पत्रिका है और उसकी प्लेसमेंट कैसी है। ठीक वैसे ही जैसे कि हम व्यवहारिक जीवन में देखते हैं, हो सकता है कि एक इंसान पूरी दुनिया का शत्रु हो, बुरा हो हर किसी की नजर में, लेकिन कुछ तो होंगे, शायद दो चार लोग ऐसे होंगे जिनके लिए, जिनकी नजर में वो बहुत अच्छा है। और ठीक इसके विपरीत कोई हो सकता है कि बहुत सारे लोगों के लिए बहुत अच्छी छवि रखता है कोई व्यक्ति, लेकिन वो भी कुछ लोगों का दुश्मन जरूर होता है। तो वैसे ही कोई भी ग्रह हो, बात हम आज शनि की करेंगे, लेकिन <clears throat> कोई भी ग्रह जो है वो अच्छा है या बुरा है ये इस बात पर डिपेंड करता है कि किस लग्न की जन्म पत्रिका है और जिस ग्रह की हम बात कर रहे हैं वो प्लेस्ड कहां पर है। और आज खासतौर पर शनि की, चूंकि तुला लग्न में शनि एक योग कारक ग्रह होते हैं, उनकी एक खास प्लेसमेंट इलेवेंथ हाउस में कैसे वो व्यक्ति की हर एक इच्छा पूरी करती है। शनि की दशा, अंतरदशा जीवन की एक सर्वोत्तम दशा होती है, पैसों का अंबार लगा देती है। कैसे वो होता है इस पर चर्चा करेंगे। तो इससे पहले एक जरूरी सूचना कि यदि आप भी अपनी जन्म पत्रिका का विश्लेषण कराना चाहते हैं, अभी जिस किसी भी समस्या से यदि आप जूझ रहे हैं उसका क्या आपकी जन्म पत्रिका में ज्योतिषीय कारण है और क्या समाधान है, तो आने वाले समय में मैं इन शहरों में व्यक्तिगत रूप से उपलब्ध रहूंगा। आप अपॉइंटमेंट लेकर के ये जो नंबर दिए जा रहे हैं इस पर संपर्क करके अपना जो स्थान है वो पक्का कर सकते हैं। तो साथियों, ये जो रेफरेंस है आज के इस एपिसोड का, ये एक कमेंट्स से हमने लिया है और वो कमेंट आया था ध्रुति जवेरी जी का, और उन्होंने यही पूछा था कि आचार्य जी, तुला लग्न में यदि शनिदेव इलेवेंथ हाउस में हो तो वो कैसा रिजल्ट देते हैं। <clears throat> साथियों, तुला लग्न की ये जन्म पत्रिका है, सात नंबर से प्रारंभ हो रही है। ये लग्न स्थान है, लग्न अर्थात हम स्वयं होते हैं और महादशा हमारा वर्तमान का समय होता है।
तुला लग्न में शनि एक तो सुखेश है अर्थात फोर्थ हाउस के लॉर्ड है, और एक पंचमेश है अर्थात पंचम भाव के लॉर्ड है। इन दोनों भाव के लॉर्ड होकर के यदि वो जन्म पत्रिका में एकादश भाव में लाभ के भाव में विराजमान हो जाते हैं तो सबसे पहले तो वो इस लाभ के, इस एकादश, इस आय के भाव से संबंधित जितने अच्छे रिजल्ट हो सकते हैं वो सारे के सारे अच्छे रिजल्ट देंगे अपनी दशा अंतरदशा में। क्या-क्या वो देंगे, खासतौर पर ये जो व्यक्ति होता है ये किसी न किसी फील्ड का विशेषज्ञ जरूर होता है, हुनरमंद जरूर होता है। उदाहरण के लिए जैसे कि कोई सीए हो गया, डॉक्टर हो गया, इंजीनियर हो गया, और किसी भी विधा का वो पारंगत जरूर होता है और उस विधा में वो शिखर तक जरूर पहुंचता है और उससे वो न केवल आय बल्कि संपत्ति भी अर्जित करता है। शनि की दशा अंतरदशा इस व्यक्ति की आय को कई गुना बढ़ाने का कार्य करती है। यदि पहले सौ रुपए कमाता था तो शनि की दशा आते ही पांच सौ या हजार रुपए अर्थात पांच से दस गुना तक की ये वृद्धि करता है। इतना ही नहीं, शनि जो है ठहराव का प्लेनेट है, गहराई का प्लेनेट है, गंभीरता का प्लेनेट है। इनमें एक विशेष कला ये होती है कि इनके आसपास जितने भी लोग हैं, चाहे वो इनकी मित्र मंडली के हों, इनके ऑफिस के कलीग हों, इनके पड़ोसी हों, जो भी इनका पब्लिक रिलेशन का दायरा होता है, उस दायरे को ये अपने लाभ के लिए बहुत अच्छे से भुनाने का कार्य करते हैं। ये बहुत बड़ा इनका प्लस पॉइंट होता है पब्लिक रिलेशन को लेकर के। साथियों, चूंकि ये जो इलेवेंथ हाउस है ये इच्छा पूर्ति का भी हाउस है। जरूरतें होती है और जब व्यक्ति की जरूरतें पूरी हो जाती है तब आती है बारी इच्छाओं को पूरी करने की। अच्छे कपड़े हो, अच्छा घर हो, अच्छा स्कूल हो, अच्छी गाड़ी हो, ये जरूरतें हैं। लेकिन विदेश यात्राएं हो, फाइव स्टार होटल हो, जो लाइफ स्टाइल हो, लग्जरी हो, ब्रांडेड हो, सारी चीजें, ये हैं इच्छाएं। तो शनि इस स्थिति में अपनी दशा अंतरदशा में इस जातक या जातिका की हर एक इच्छा पूरी अवश्य करता है। सबसे पहले ये इलेवेंथ हाउस की बात हो गई। चूंकि शनिदेव यहां पर चतुर्थ भाव के लॉर्ड हैं, सुख भाव के लॉर्ड हैं, इसलिए वो सुख का अंबार लगाने का कार्य करेंगे। ऐसा जो संतान जातक या जातिका जो भी होता है अपनी मां का बड़ा प्रिय होता है। हम अंग्रेजी में उसके लिए एक शब्द भी कई बार इस्तेमाल करते हैं कि ये ममाज बॉय है। यदि ये कहें तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। भूमि में, भूमि में चाहे वो प्लॉट खरीदें, चाहे वो फ्लैट खरीदें, चाहे वो मकान खरीदें, चाहे कमर्शियल, रेजिडेंशियल, भूमि से ये अकूत संपत्ति अर्जित करते हैं। और स्वयं यदि रियल एस्टेट के बिजनेस में ये चले जाएं तो फिर तो कहना ही क्या।
पैसे रखने की भी इनको प्रॉब्लम आ जाती है। अपने हर एक का सपना होता है कि मेरे पास इस इस तरह का घर हो, तो अपना उस तरह का घर भी इनकी शनि की दशा अंतर्दशा में जरूर बन जाता है और एक लग्जरी गाड़ी का जो इनका सपना है वो भी इनका पूरा जरूर हो जाता है। और इनसे भी आगे बढ़कर के व्यक्ति जो है वो चरित्र का बड़ा सुदृढ़ होता है। गलत रास्ते पर चलने की उसके पास में कई प्रकार की कई बार ऑफर आते हैं, लेकिन वो उन पर नहीं चलता है, बल्कि वो अडिग रहता है अपने चरित्र को लेकर के। साथियों, इसके अलावा शनिदेव इस जन्म पत्रिका में पंचम भाव के भी लॉर्ड हैं, इस भाव के। तो यदि ये किसी से प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि प्रेम विवाह इनका संपन्न हो जाए, तो उसमें भी शनिदेव इनकी जो है पूरी मदद करते हैं। तो प्रेम में सफलता, और इनका प्रेम जो है वो शारीरिक प्रेम नहीं होता, बल्कि उससे ऊपर उठ करके भावनात्मक और आत्मीयता का प्रेम होता है। प्रेम इनका लंबे समय तक चलता है। ये वन नाइट स्टैंड या शॉर्ट टर्म रिलेशनशिप में विश्वास नहीं रखते हैं, लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में ये विश्वास रखते हैं। यदि ये शेयर मार्केट में और इन्वेस्टिंग में यदि आते हैं और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में ये इतना पैसा कमाते हैं कि शायद इन्होंने स्वयं भी कभी सोचा नहीं होगा। यदि ये शादी कर लेते हैं और शनि की दशा इनको चल रही है, तो प्रथम जो संतान है वो इनके लिए इतनी भाग्योदय कारक होगी कि शायद ये इससे पहले इनको कल का भी भरोसा ना हो कि कल शायद खाना बनेगा या नहीं बनेगा। और ये प्रथम संतान के बाद में हजारों लोगों को अपनी तरफ से खाना खिलाने की स्थिति में आ जाते हैं। इतनी भाग्योदय कारक इनके लिए जो संतान है, खासतौर पर प्रथम संतान, वो होती है। साथियों, यहां पर बैठ करके अपनी तीसरी दृष्टि से शनिदेव लग्न को देख रहे हैं। इनकी जो पर्सनैलिटी है उसमें ठहराव और गंभीरता के साथ में विवेकशीलता, ये गलत निर्णय कभी भी शनि की दशा अंतर्दशा में लेते ही नहीं है। बहुत धीर गंभीर होते हैं और जो डिसीजन लेते हैं उस पर कायम रहते हैं, उसको सही साबित करके ये रखते हैं। कुल मिलाकर के जो इनकी पर्सनैलिटी है, जो ओरा है, जो तेजो वलय है, वो बड़ा जबरदस्त होता है। तो जितनी तारीफ की जाए उतनी यहां पर कम है। साथ ही उसके साथ ही जो दसवीं दृष्टि है शनिदेव की, वो इस अष्टम भाव पर पड़ गई, तो इनकी आयु ये लंबी करता है। शनि आयु का यहां पर वर्धन करने का कार्य करता है और कम से कम 80 से 85 तो आप मान करके ही चलो। छोटी बड़ी जो बाधाएं भी आती है वो भी यहां पर स्पष्ट रूप से दूर हो जाती है और एक से अधिक आय के स्रोत शनि की दशा अंतर्दशा में इनको जरूर मिलते हैं। यहां पर एक बात और ध्यान देने योग्य है कि इन सब बातों से पहले आप अपनी जन्म पत्रिका में शनि की जो डिग्री है वो जरूर देख लें। कहीं शनि आपके पड़ा हो 0 डिग्री या 1 डिग्री या 28-29 जैसी अंतिम डिग्रियों का, तो वो आपको रिजल्ट प्रदान नहीं कर पाएगा। साथियों, ये जो स्थिति है, तुला लग्न है, योग कारक है शनि।
यदि आपको शनि की महादशा चल रही है और आप चाहते हैं कि आप शिखर पर पहुंचे, कई बार व्यक्ति जो है स्वयं की योग्यता का आकलन बहुत कम कर बैठता है। व्यक्ति दो ही कार्य करता है, या तो अपनी योग्यता को बहुत ज्यादा आंक लेता है जिसको हम ओवर कॉन्फिडेंस कहते हैं, और कई बार कम आंक लेता है जिसको हम कॉम्प्लेक्स कहते हैं। ऐसी दोनों ही स्थितियों में यहां पर नीलम भी धारण किया जा सकता है, प्राण प्रतिष्ठित अभिमंत्रित और मंत्र चेतन युक्त करके। और दूसरा, यदि ये दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ प्रारंभ कर दे तो वो इनके लिए रामबाण इलाज होगा और शनि की दशा इनको पहले से भी बहुत अधिक फलदायक और शुभदायक साबित होगी। तो साथियों, आज के लिए केवल इतना ही, और इसी मंगल कामना के साथ में कि आप सभी स्वस्थ, समृद्ध और शांतिपूर्वक जीवन व्यतीत करें। नमस्कार।